बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जो आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो मैं बना रही हूँ Aagra style karahi की रेसिपी। ये कढ़ाई जो बनती है इसमें ना ही हमें टमाटरों की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही हमें दही की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन जायका इसका बहुत ही लाजवाब होगा बगैर टमाटर और दही के भी। रेसिपी की तरफ चलते हैं, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हमें इसका एक मसाला तैयार करेंगे, जहाँ पे मैंने वन टीस्पून जीरा ले लिया और मेरे पास कुटा हुआ था, आपके पास साबुत हो तो आप वो लीजिएगा। और एक स्टिक मैंने दालचीनी की ले ली थी, तीन अदद लौंग, छः सात काली मिर्चें और ये एक काली इलायची, दो सब्ज़ इलायची और तीन अदद मेरे पास लाल मिर्चें थी, जिसे कश्मीरी मिर्चें भी कहते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया, उसके अंदर हम ये सारे मसाले डालकर ड्राई रोस्ट कर लेंगे तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए और मीडियम से लो फ्लेम पर। मीडियम से लो फ्लेम पर हमने इसको फ्राई करना है ताकि ये अच्छी तरह रोस्ट हो जाए अंदर तक। जब अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी तो फिर हमने चूल्हा बंद करके इसको ठंडा कर लेना और इसको हमने मिक्सचर में या फिर ये ब्लेंडर जग में डालकर और आधा कप पानी डालकर हमने इसका अच्छी तरह बारीक सा पेस्ट तैयार कर लेना है। ये देखिए ये पेस्ट तैयार हो गया था, इसको हम एक साइड पे रखते हैं। फिर मैंने एक और कढ़ाई ले ली थी, उसके अंदर मैंने हाफ़ कप ऑयल का शामिल किया और साबुत गरम मसाला वन टेबल स्पून और एक कप भरकर मैंने चॉप प्याज का शामिल कर दिया और इसको हमने फ्राई कर लेना है प्याज को इतनी देर तक कि इसका कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए और इसके ऊपर कलर भी ना आए। मीडियम फ्लेम पर हमने इसको फ्राई करना है, कलर नहीं आना चाहिए। ये देखें बस कच्चापन इसका ख़त्म होना चाहिए। अब इसके अंदर हम वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और वन टेबल स्पून हरी मिर्चों का पेस्ट शामिल कर देंगे। इसको भी एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि इसका भी कच्चापन ख़त्म हो जाए। जैसे ये फ्राई होगा तो फिर हमने इसके अंदर एक टेबल स्पून बेसन का शामिल कर देना। मेरे पास भुना हुआ बेसन था, अगर आपके पास कच्चा बेसन हो तो आप इसको इस टाइम पर शामिल करके इसको दो तीन मिनट के लिए पहले भून लीजिएगा ताकि बेसन का भी कच्चापन ख़त्म हो जाए। और 600 ग्राम मैंने इसके अंदर चिकन का शामिल कर दिया है। जो मैंने पेस्ट बनाया था मिर्चों का, मसालों का, वो मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया और हमने लो फ्लेम करके इसको तकरीबन पाँच मिनट के लिए इसको अच्छी तरह भूनना है। बहुत अच्छी तरह हमने इसको भूनना है ताकि जो ऑयल है वो हमारा अलहदा हो जाए। फिर हस्ब ज़ायका नमक शामिल करेंगे और एक कप पानी डालकर हम इसको अच्छी तरह मिक्स करके हम इसको ढक देंगे और हमने फ्लेम कर देनी है लो और इसको हमने तकरीबन दस मिनट के लिए हमने लो फ्लेम पर पकाना है ताकि चिकन जो अभी हमारा कच्चा था वो अच्छी तरह गल जाएगा। दस मिनट के बाद ये देखें जितना पानी डाला था वो खुश्क हो गया और हमारी कढ़ाई बिल्कुल तैयार हो जाएगी है। अब चूल्हा बंद करते हैं और इसके ऊपर हम हरा धनिया शामिल कर देंगे। ये इतनी मज़ेदार बनी थी कि बिल्कुल भी हमें महसूस नहीं हो रहा था कि हमने इसके अंदर टमाटर या दही बिल्कुल नहीं शामिल किया है। बहुत मज़ेदार ये बनी थी। आप लाजमी इसको ट्राई कीजिएगा, मुझे कमेंट्स करके लाजमी बताइएगा कि कैसी बनी है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।